हेलो फ्रेंड्स, इंडियन रेलवे ने एक और बड़ा बदलाव किया लेवल वन पोस्ट के ऊपर, ग्रुप डी के ऊपर। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन शैक्षणिक योग्यता पर एक बदलाव किए गए जो बार बार बदलाव होते हैं। ये पहली बार बदलाव नहीं हुए, इससे पहले भी कई बार बदलाव हो चुके हैं और कई बार बदलाव किए भी गए। इसी के ऊपर बात करने जा रहे हैं। जो ये बदलाव हुए हैं शैक्षणिक योग्यता आईटीआई अनिवार्य जो कर दिए गए हैं, ये आईटीआई अनिवार्य क्या ये परमानेंट है या टेम्प्रोरी है, इसके ऊपर बात करेंगे। ये क्या जो आपने यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं या किसी भी आ, सोशल मीडिया साइट के ऊपर देख रहे हैं, जो नोटिस आप देख रहे हैं, क्या ये नोटिस ऑफिशियल है या यूं ही लीक निकल कर आया, इसके ऊपर भी बात करेंगे। अब ये जो आईटीआई अनिवार्य किए गए हैं, जो आईटीआई वाले कैंडिडेट हैं, इनको क्या फ़ायदा मिलने जा रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और जो रिक्रूटमेंट चल रही है अभी दो एक तो पूरे हो गए, एक R R C zero one दो हज़ार उन्नीस रिक्रूटमेंट लेवल वन की पोस्ट जो चले, इसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा ये भी हम लोग बात करें। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेलवे से संबंधित या किसी भी एग्जाम से संबंधित सबसे पहले अपडेट देखने के लिए सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन में क्लिक कर दें जिससे आपको नोटिफिकेशन भी प्राप्त हो। वीडियो को लाइक करना बहुत जरूरी है, लाइक भी करें और शेयर भी करें। चलिए इस पर बात करते हैं। पहले देख लेते हैं इस नोटिस में क्या कहा गया। तो ये नोटिस जो है लेवल वन पोस्ट के लिए, जो फर्स्ट पॉइंट में कहे जा रहे हैं, अब भी जो वर्तमान में जो कुछ दिन पहले तक ये नोटिस, ये सर्कुलर जारी करने से कुछ दिन पहले तक यहाँ पर जो टेंथ कैंडिडेट थे, जो टेंथ पास एस्पिरेंट थे, ये भी यहाँ पर इस फॉर्म को फिलअप कर सकते थे। जो लोग tenth plus NAC, national apprenticeship किया, एनएसी सर्टिफिकेट जिनके पास है, ये भी आ, ये फिलअप कर सकते हैं। और जो लोग टेंथ प्लस आईटीआई किया, ये भी फिलअप कर सकते थे। फर्स्ट रो में यही कहा जा रहा है। सेकंड रो की बात करें तो सेकंड पॉइंट में आपको कहा जा रहा है जो रिक्रूटमेंट ये प्रोसेस चल रहे हैं दो दो हज़ार अट्ठारह जो कंटिन्यू है, लगभग लगभग प्रोसेस फाइनल पैनल जारी हो रहा है। और सेकंड जो प्रोसेस चल रहा है R R C zero one दो हज़ार उन्नीस, जो ऊपर मार्केट में ओपन मार्केट में रिक्रूटमेंट अभी भी जारी है, अभी भी एग्जाम बाकी है, इसका कुछ भी अभी नहीं हुआ। इसके ऊपर कहा जा रहे हैं जो ये जो शैक्षणिक योग्यता निर्धारित है पहले से टेंथ प्लस एनएससी या टेंथ प्लस आईटीआई, इसे संशोधित कर इन्हें छूट देते हुए टेंथ कैंडिडेट को भी यहाँ पर अपीयर्ड हो सकते हैं इस एग्जाम के लिए, ये मौका दिया गया था नोटिफाई सर्कुलर में। तो नेक्स्ट हम पॉइंट में बात करें तो यहाँ पर कहा जा रहा है जनसाधारण को सूचित किया जाता है कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता यह छूट केवल एक विशेष व्यवस्था के तहत केंद्रीकृत रोजगार सूचकांक क्रमांक जीरो दो दो हज़ार अठारह एवं R R C zero one दो हज़ार उन्नीस के तहत ही हो रही है, भर्तियों के लिए ही है। रेलवे तकनीक विभाग यानी सिविल इंजीनियरिंग हो, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या सिग्नल या टेलीकॉम के विभाग में एवं कैटेगरी प्रभाग पे मैट्रिक्स लेवल वन में भविष्य में होने वाली भर्तियां जिनकी सूचना पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस के बाद इसका अपडेट जो आपको मिलेंगे पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस के बाद जारी होगी। उनके लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता national council for vocational training के द्वारा प्रदत्त नेशनल नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट यानी एनएसी सहित टेंथ पास, यानी जो टेंथ प्लस एनएसी है तभी जाके इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट का पॉइंट में कहा जा रहा है आईटीआई सहित दसवीं उत्तीर्ण, जो लोग टेंथ पास प्लस आईटीआई किया ये लोग ही सिर्फ इस फॉर्म के लिए भर सकते हैं। तो ये रहा ये नोटिस का कुछ मूल भाग है जिसमें ये चीज़ कहे जा रहे हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं या इससे जुड़े हुए कुछ और प्रश्न। क्या ये परमानेंट है? बिल्कुल नहीं है, परमानेंट नहीं है। इसमें फिर से संशोधन किए जा सकते हैं यदि रेलवे ग्रुप डी के 2020 में जैसे आ, रेलवे बोर्ड ने अनाउंस किया था स्टार्टिंग के ही शुरुआती वर्ष में फरवरी या मार्च में कि 2 लाख वैकेंसीज लिए जाएंगे, 2,30,000 के समथिंग, जो 1 लाख रिक्रूटमेंट तो बाहर आपको ओपन मार्केट में आ गए हैं, जो ग्रुप डी के हैं, एनटीपीसी के एक लाख तीस या चालीस हज़ार के आसपास आ गए हैं जो रिक्रूटमेंट चल रहे हैं। इसके बाद रेलवे बोर्ड ने कहा कि 1 लाख रिक्रूटमेंट अब भी बाकी है। जब 1 लाख रिक्रूटमेंट बाकी है, जो पोस्ट होंगे सेफ्टी कैटेगरी की, तो सेफ्टी कैटेगरी में लेवल 1 पोस्ट भी आते हैं, एएलपी भी पोस्ट आते हैं, इंजीनियरिंग सिविल जेई की भी पद कुछ आ जाते हैं। तो ये सेफ्टी कैटेगरी की जो पोस्ट है इनके ऊपर है। तो यहाँ पर लेवल 1 के पोस्ट के रिक्रूटमेंट फिर से 2020 में तो आने जा रहे हैं, ये तो श्योर है, क्योंकि 1 लाख रिक्रूटमेंट रेलवे बोर्ड सिर्फ बिना रेलवे ग्रुप डी के नहीं जारी कर पाएगी। यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी में ही लेवल 1 के पोस्ट में ही बहुत रिक्तियाँ हैं, बाकी सभी पोस्ट लगभग एएलपी के पोस्ट में लगभग 20,000 के आसपास रिक्तियाँ भी बाकी है। सैंतालीस सत्ताईस हज़ार पूरे हो चुके हैं, 20,000 अप्रॉक्स रिक्तियाँ बाकी है एएलपी पोस्ट में। जेई के ऊपर अभी एग्जैक्ट डेटा मेरे पास नहीं है कि कितना बाकी है। तो सेफ्टी कैटेगरी में सिर्फ ग्रुप डी में बहुत ज़्यादा अभी भी बाकी हैं। तो ग्रुप डी के रिक्रूटमेंट फिर से आएंगे और यहाँ पर फिर से संशोधन किए जाएंगे, ये ऐसा निश्चित है। ये परमानेंट नहीं किया गया है, सिर्फ ये अपना रूटीन है, रेलवे बोर्ड का एक रूटीन है जो यूट्यूब चैनल वाले एक बढ़ा चढ़ा के दिखाए जा रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये परमानेंट नहीं है। आप वेट कीजिएगा, जब 2020 में फिर से रिक्रूटमेंट ग्रुप डी के आएंगे उसमें आपको देखने को क्लियर मिलेगा कि वहाँ पर भी फिर से हटा दिए हटा दिए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं इससे फ़ायदा क्या है। जो आईटीआई वाले कैंडिडेट है, यदि ये परमानेंट हो जाता है तो आईटीआई जिन्होंने किया है उनको बहुत फ़ायदा होंगे, पर ऐसा होना बहुत मुश्किल है आईटीआई कैंडिडेट के लिए, ये पूरी तरह से फाइनल किया जाए। अब बात कर लेते हैं क्या ये ऑफिशियल अपडेट है या रूमर्स है या लीक निकल कर आया इसके ऊपर।
तो अभी हम लोग रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर Indian railways dot G O V dot in के ऊपर, अब यहाँ पर रेलवे जितनी भी अमेंडमेंट करती है, जितने भी सुधार किए जाते हैं रिक्रूटमेंट के प्रोसेस के ऊपर, रिक्रूटमेंट के एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर, रिक्रूटमेंट से रिलेटेड जो भी सर्कुलर जारी किए जाते हैं, जो भी बदलाव किए जाते हैं, यहाँ पर आपको सारे बदलाव मिल जाते हैं। इसके लिंक आप सिर्फ इंडियन रेलवे सर्कुलर लिख गूगल पर भी सर्च करते हो तो आपको ये लिंक उपलब्ध हो जाएंगे। तो यहाँ पर यदि देखें तो ये अपडेट पंद्रह छः के डेट में, तो पंद्रह छः के डेट में अभी तक कोई न्यू अपडेट नहीं आया। जो अपडेट आपके सामने दिख रहे हैं, जो आपने किसी भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से या किसी सोशल मीडिया के साइट के माध्यम से आपने देखा है, वो सिर्फ रूमर्स हैं, सिर्फ लीक निकल कर आया। ऑफिशियल तौर पर अभी तक फाइनल और कंफर्म नहीं है। जो आप नोटिस देख रहे हैं, जो थोड़ी देर पहले स्क्रीन पर आपने देखा, वो नोटिस अभी तक ऑफिशियली कंफर्म नहीं है। जब यहाँ पर आ जाएंगे, ये सर्कुलर यहाँ पर अपडेट कर दिए जाएंगे, तब जाकर ये नोटिस पूरी तरह से परमानेंट या फाइनल कहे जाएंगे। अभी जो नोटिस आपके सामने दिख रहा है वो सिर्फ एक लीक है, वो फाइनल ऑफिशियल नोटिस नहीं है। चलिए अभी की इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।